सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्लोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए यह प्रोड़क यह कैसे काम करता है और आखरी हमरे डेटा को कैसे सिक्यूर बनाए रख सकता है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं चेकनिकल गुरुजी चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यह है यहां पर मेरे पाऊ से box इसी i-disc का और यहां पर दोस्तों यह एक pen drive जिसमें चुपी है इसके पीछे आइरिस स्कैनिंग टेक्लोजी और यहां पर दोस्तों मेरे पास जो variant है यह है 32 GB का इसका एक और variant भी अविलिबल है जूकी है I think शायद 128 GB का और यह दोस्तों फिलाल चल रहा था कि Kickstarter पर I think यह जो प्रोजेक्ट यह खतम हो गया है तो यह मेरे क्याल से शायद एक टेस्टिंग यूनिट है और यहां में दोस्तों देखते हैं कि आखिर क्या है box contents और कैसे भाईया यह pen drive काम करता है iris scanning technology के साथ में तो यहां पे box बड़ाई tight सा है तो यहां में दोस्तों सबसे पहले रखा है यह एक device जो की है दोस्तों हमारी iDisk और यहां में दोस्तों design कुछ ऐसा है कि आपको शायद यहां मिलता है iris scanning वाला mechanism, यहां पे एक LD light और दोस्तों यहां पे है USB type C connector port और बाकि दोस्तों बात करते हैं नीचे बाकी box contents की तो हमको मिल जाता है साथ में नीचे रखा हुआ कुछ basic paperwork जो दोस्तों बताएगा कैसे आप इसको use कर सकते हैं, कैसे अपने आँखें में अगर आप कर पाएंगे और बाकि दोस्तों यहां पे यह है एक cable जो की दोस्तों एक angular cable है USB type C to normal USB तो यहां पे यह दोस्तों cable है यह जाईगी आपकी iDisk में कुछ इस तरीके से और बाद में यहां पे लगाईए अपने laptop में दोस्तों आप कर पाएंगे register इस device को और बाद में use भी कर पाएंगे तफिर दोस्तों connect करता हूँ अपने laptop के साथ में और देखते हैं कि आखर यह कैसे काम करता है और यह दोस्तों एक USB 3 based drive जहां पे है 256 bit का encryption iris scanning के बाद में तो भाईया काफी secure चीज़े हैं देखते हैं आखर यह काम कैसे करता है तो यहां पर दोस्तों मैं connect करता हूँ इस iDisc को इस Windows computer के साथ में भाईया Mac में तो रहता है dongles का जंजट तो यहां पर दोस्तों connect कर दिया है और देखते हैं कि सामने screen पे क्या दोस्तों यहां पर इसका अपना एक जो partition है वो open हो गया है और यहां पर दोस्तों इसका एक I think setup file रहेगी तो यहां पर दोस्तों आता है welcome to iris connection USB drive your eye is your password भईया बहुत सारी चीज़े हैं और बोलते हैं यह एक तरीके से unhackable driver because यहां पर encryption है 256 bit का यहां पर दोस्तों अपने बहुत से दोड़ों आउपसे अर पी है कहां से पकड़्ना है और उसके बाद में आंखे जो है वो थोड़ी बएवाध बड़ी खोलनी है इसको थोड़ा आपको आगे बीचे करना है और चश्मा अगर आप पहनते हो तो आप उसको हटा दो तो उसको करता हूँ यहाँ पे start और यह scanning इसकी शुरू हो गई है तो यहाँ पे दोस्तों आ गया है registration successful iris scanning जो है वो यहाँ पे दोस्तों हो गया है बिल्कुल successful done मैं तो कर देता हूँ अब यहाँ पे done storage कितनी available है कितनी used है और इसमें आप तरह तरह की users को add कर सकते हैं backup ले सकते हैं मतलब बहुत सारे I think दोस्तों यहाँ पे advanced options हैं तो यह आपके हाथ में हैं आगर आप किसी computer में लगाते हैं तो क्या होगा लगाते ही सबसे पहले इसका जो सिर्फ एक folder है वो ही दोस्तों यहाँ पे खुलेगा एक ही इसका जो partition है वही open होगा जहाँ पे आपको पहले दोस्तों यहाँ पे software को run करना पड़ेगा उसके बाद में आपको यहाँ पे verify करना पड़ेगा तो यहाँ पे आपको यह window खुलती है जहाँ पे आपके पास में है actual storage जो की है कुछ 32 GB की तो यह दोस्तों iDisc अपने आप में है काफी unique चीज़ है मैंने आद से पहले ऐसा कोई drive नहीं देखी जहाँ पे आपको iris scanning मिलती हो passwords वाली बहुत ही common है उसके लावा जो आपको मिल जाते हैं उपर 123 वाला keypad वो भी बहुत ही common है लेकिन iris scanning तो यह है यहाँ पे दूस्तों iDisc हाला कि इसके एक बात में जो अच्छी नहीं लगी वो है यह cable कि आपको यह हमेशा साथ रखके carry करना पड़ेगा लेकिन दूस्तों फिर अभी laptop में लगे लगे तो आप इसको जो है वो अपनी आँखे नहीं पढ़वा सकते हैं तो यह बिसकलिए ऐसी चीश होनी चीए जो भाईया आराम से move हो जाए हाला कि fingerprint वाली pen drives भी आते हैं तो यह दूस्तों iDisk अगर आपको लगता है आपको data बहुत ज़्यादा आपको secure चाहिए तो शायद यह आपके लिए ठीक है अदरवाइस एक normal user जो है वो शायद एक standard pen drive को यूज़ करे तो ही बहतर होगा because ऐसे में दूस्तों यह expensive भी होगी मेरे खाल से इसकी price को 46-50 dollars के आसपास तीकी starter पे तो मतलब कितना बन गया 3,035 रुबे के आसपास सिर्फ 32 GB की storage के लिए तो अपने आप में expensive है लेकिन ऐसे में भाईया unhackable भी है तो जो data है वो आपको इसमें secure बना रहेगा इसी iDisk में अब दोस्तों वीडियो बनाते बनाती मैंने सोचा यार कि क्योंकि मैं जो है वो Windows computers तो use करता नहीं हूँ Mac में भाईया पंगा रहता है इसी USB port का और ऐसे में मैं pen drives को भी इतना use दोस्तों करता नहीं हो तो मतलब मुझे लगा क्यार क्यों ना किया जाए इसी का giveaway तो यहाँ दोस्तों यह जो USB drive है iDisk का या Iris scanning वाला pen drive यह दोस्तों मिल जाएगा आप में से किसी एक viewer को participant करना बहुत ही आसान दोस्तों है आप इस वीडियो को बस कर दीजिए लाइक कर दीजिए आप इसको share और आप दोस्तों नीचे कोई एक comment लिखके यह बताएए कि आप इसको कैसे use करेंगा मतलब आपको random comment तो मैं pick कर लूँगा लेकिन आपको comment में यही लिखना है कि आप इस device को कैसे use करेंगे और इसके बाद दोस्तों मैं सिर्फ दो दिन के बाद में मतलब भखिया निकालता हूँ इसका result दोस्तों अपने tech talks में ताकि यह जो USB drive है यह किसी ऐसे इंसान को मिले जो actual में इसको use करके अपना फैदा ले पाए मैं तो इसको खेर use करूँगा नहीं मेरा data already मैं काफी secure रखता हूँ तो फिलाल वीडियो में इतना ही देखने के लिए को अधने बाद मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको क्योड़ दलन सुझावों तो आपने चेकर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए शेयर भी कर दीजिए और चैनलों सब्सक्राइब कर दाव लोगों लिए मत भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ लाल फिले इतना ही दोस्तों जया हिंद वंदे मातरम